नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दो शेयर के बारे में। हालाँकि आज की मार्केट की तेज़ी के बावजूद भी जो है इन शेयर में जो है काफ़ी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रहा है। यदि निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो 177 पॉइंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली है, मतलब कि एक परसेंट के आसपास की तेज़ी। तो मुझे लगता है यदि ये निफ्टी फिफ्टी जो है यहीं इसी जोन के अंदर जो है फ्लक्चुएट करता है तो मुझे लगता है जल्दी जो है मार्केट में तेज़ी देखने को मिल सकती है। और यदि बात करें कौन से वो शेयर है तो मैं शेयर की तरफ लेकर के चलता हूं दोस्तों। फंडामेंटल जो है दोनों ही स्ट्रॉन्ग शेयर है और मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में अगर आप जो है बाय ऑन डीप्स करते हो या जो है एस I P करते हैं इन शेयर के अंदर, तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में जो आपको करोड़पति बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता दोस्तों। ठीक है, फंडामेंटल इतनी मजबूत है। और यदि बात करें फर्स्ट शेयर की तो 25 परसेंट की जो है प्रॉफिट ग्रोथ है। दूसरे की बात करें तो उसमें भी जो है लगभग पच्चीस छब्बीस परसेंट के आसपास की ही जो है कंपाउंडिंग के साथ जो प्रॉफिट ग्रो हो रहे हैं। तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में जो है दोनों ही शेयर जो है मल्टी बैगर रिटर्न आपको बना करके दे सकते हैं। फर्स्ट शेयर की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ। पहला जो शेयर है दोस्तों वो है बजाज फाइनेंस। इस शेयर की अगर बात करें तो आज के दिन जो है तीन परसेंट के आसपास की जो है गिरावट देखने को मिली है, लगभग 233 पॉइंट की गिरावट है। और सुबह जब मार्केट जब शुरू हुई तो उस टाइम की बात करें तो इसने जो है लगभग जो लगभग जो है बहत्तर सौ बयासी के आसपास के जो है ओपनिंग दिखाई। उसके बाद जो क्लोजिंग की बात करें तो सात हज़ार उनचास रुपये के आसपास जो है क्लोजिंग थी। और नेक्स्ट शेयर की अगर बात करें तो अगला जो शेयर है वो है Larsen Toubro Infotech, IT sector का जो है मिड कैप स्टॉक, लेकिन जो है ये निफ्टी फिफ्टी का जो एक पार्ट है, तो मुझे लगता है ये कंपनी जो है लॉन्ग टर्म में जो है अच्छे खासे जो है प्रॉफिट बना करके दे सकती है। गिरावट की बात करें तो लगभग जो है पाँच परसेंट के आसपास की शेयर में गिरावट आज के दिन और दो सौ बहत्तर पॉइंट की जो है गिरावट देखने को मिल रही है Larsen Toubro Infotech. All time all time की बात करें कि कितने परसेंट की इसने रिटर्न दिए हैं तो लगभग जो है दो हज़ार सोलह के बाद लगभग छः सालों के आसपास जो है छः सौ बयालीस परसेंट के रिटर्न जो है लार्सन टर्बो ने बना करके दिए, मतलब कि छः सालों में छः सौ परसेंट, मतलब कि छः गुना कर दिया हर साल जो है डबल पैसे को। ठीक है, बजाज फाइनेंस की अगर बात करें तो इसने जो है हर टाइम मतलब लगभग फोर्टी से अबो की कंपाउंडिंग से पैसा जो है ग्रो किया है। इसी के साथ लाइफ टाइम की बात करें तो एक लाख बाईस हज़ार परसेंट के रिटर्न बना करके दिए लाइफ टाइम में, मतलब कि आपके पैसे जो है बाईस बारह सौ चौबीस गुना तक कर दिए हैं। बारह सौ चौबीस गुना बहुत ज़्यादा हो जाते हैं दोस्तों। तो इससे समझ सकते हो यदि आपने दस हज़ार रुपये यहाँ पे इन्वेस्ट किए होते तो एक करोड़ बाईस लाख रुपए आपके पास होते यदि इन्वेस्ट किए होते जब इसकी लिस्टिंग हुई थी 2002 के आसपास तो। ठीक है, अब बात करें दोनों की कंपेयर में कि कौन सा जो है फंडामेंटल जो है ज़्यादा रिटर्न दे रहा है, एक दूसरे से कंपेयर करके देखें तो यदि बात करें एक महीने की दोस्तों तो एक महीने में जो है बजाज फाइनेंस ने दो परसेंट के आसपास के पॉजिटिव रिटर्न दिए। इसी के कंपेयर में जो है लार्सन टर्बो इन्फोटेक इन्फोटेक ने तेरह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। बजाज फाइनेंस काफ़ी आगे दो परसेंट जो है पॉजिटिव रिटर्न के साथ। यदि बात करें छः महीने में तो बजाज फाइनेंस ने आठ नौ परसेंट के आसपास की जो है नेगेटिव रिटर्न दिखाए हैं और लार्सन टर्बो इन्फोटेक ने इक्कीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिखाए हैं। लार्सन टर्बो काफ़ी ऊपर तक गया था दोस्तों, उसके बाद लगातार जो है गिरावट में ही देखने को मिल रहा है। ठीक है, अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है, तो अब आप चाहें तो इसमें जो है इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये कंपनी है और मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा पैसे ये बना सकती है कंपनी। मेरी बात करें तो मेरे पास भी ये शेयर होल्ड पे है दोस्तों। एक साल के रिटर्न की बात करें तो बजाज फाइनेंस ने जो रिटर्न बना करके दिए हैं वो बना करके दिए हैं पचास परसेंट के और लार्सन टर्बो ने बत्तीस परसेंट के, लगभग ठीक ठाक दोनों के रिटर्न। यदि बात करें पाँच साल, क्योंकि लार्सन टर्बो को जो है पाँच छः साल हुए तो दोनों की जो है पाँच साल की रिटर्न मैक्सिमम देखेंगे हम। तो बजाज फाइनेंस ने जो है चार सौ पैंसठ परसेंट के रिटर्न बना करके दिए हैं और लार्सन टर्बो ने छः सौ सोलह परसेंट के रिटर्न बना करके दिए। तो बजाज फाइनेंस के मुकाबले में जो लार्सन टर्बो ने काफ़ी ज़्यादा दो सौ परसेंट ज़्यादा जो है रिटर्न बना करके दिए पाँच साल में। मैक्सिमम की दिखा दूँ मैं, क्योंकि लिस्टिंग जो है लार्सन टर्बो इन्फोटेक की फ़िलहाल के सालों में हुई है। तो बजाज फाइनेंस ने जो है सबसे ज़्यादा रिटर्न बना करके दिए हैं जो है दोनों कंपनियों में। एक लाख बाईस हज़ार परसेंट के रिटर्न बना करके दिए बजाज फाइनेंस ने और लार्सन टर्बो इन्फोटेक ने छः सौ बयालीस परसेंट, लगभग छः सालों में छः गुना तक पैसों को कर दिया। यदि बात करें फंडामेंटल की तो मैं एक बार इनके जो है नंबरों की तरफ मैं लेकर के चलना चाहूँगा कि कैसे जो है ये नंबर बना रही है कंपनियाँ। तो मैं लेकर के चलता हूँ स्क्रीनर की वेबसाइट पे, इसमें देखते हैं ओपन करके कि कैसी है ये कंपनी। इसके अकॉर्डिंग पता चलेगा कि ये जो नंबर दिखा रहे हैं, मतलब कि ये कंपनियाँ जो नंबर शो कर रही है उसके अकॉर्डिंग इनका, इनका जो ग्राफ है वो एक्चुअली ठीक है भी या नहीं है। तो मैं लेकर के चलता हूँ पहले बजाज फाइनेंस की तरफ, उसके बाद देखते हैं कि क्या परफॉर्मेंस है लार्सन टर्बो इन्फोटेक की। बजाज फाइनेंस की बात करें तो पॉजिटिव पॉइंट देखने को मिलेगा, करीब प्रॉफिट जो ग्रोथ है इसकी 28 परसेंट की सी के साथ जो है ग्रोथ दे रहा है लास्ट पाँच सालों से। तो ये इतनी गजब की प्रॉफिट ग्रोथ है। तो इसी के अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं कि इसकी सेलिंग जो है अच्छी खासी हो रही है। जो ईएमआई पे प्रोडक्ट ये कंपनी दिलाती है दूसरी कंपनियों के, तो अच्छी खासी जो है डिमांड में चल रही है ये कंपनी। इसी के साथ यदि बात करें लार्सन टर्बो इन्फोटेक की, तो वो भी दिखा देता हूँ थोड़ा सा एक बार कि इसमें क्या काबिलियत है। तो निफ्टी का एक पार्ट है लार्सन टर्बो इन्फोटेक। इसी के साथ जो है माइंड ट्री जो लार्सन इन्फोटेक की जो कम सॉरी आईटी सेक्टर की जो कंपनी है माइंड ट्री, वो जो है मर्जर हो चुका है उसका लार्सन टर्बो इन्फोटेक में। जल्दी जो है ये न्यूज़ तो आई चुकी है, लेकिन जल्दी जो है मर्जर जो है देखने को मिलेगा। इसी के साथ यदि बात करें इस कंपनी में क्वालिटी, तो क्वालिटी के नाम पे जो है पाँच साल का जो कंपाउंडिंग दे रही है कंपनी अड़तालीस परसेंट की सी के साथ जो है कंपाउंडिंग कर रही है। तीन साल का छियालीस परसेंट का और एक साल का तीस परसेंट। तो इससे आप समझ सकते हो कि 25 परसेंट के आसपास का यदि सी ए जी आर है किसी कंपनी का, तो ये जो कंपनी होती है 25 परसेंट वाली 10 सालों में 10 गुना तक पैसे को कर देती है। इससे आप समझ सकते हो कि यदि 30 परसेंट भी ये कंपनी जो है ग्रोथ देती है सालाना, तो भी सोच सकते हो कि 10 सालों में 10 गुना तक पैसा जो है आराम से कर सकती है कंपनी। तो मुझे लगता है निफ्टी का ये पार्ट है, दोनों कंपनियां ज़बरदस्त ग्रोथ दे सकती है, लॉन्ग टर्म में जो है अच्छी खासी जो है वैल्यू आपके पैसों को बना करके दे सकती है। यदि बात करें इन्वेस्टमेंट में कंपाउंडिंग कैलकुलेटर की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ, देखते हैं कि अगर हम इसमें जो है लमसम डाल दें पचास हज़ार के अमाउंट, तो देखते हैं कि कितना पैसा ये दोनों कंपनियां हमें बना करके दे सकती हैं। तो इन्वेस्टमेंट अमाउंट में हम पचास हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट डाल देते हैं, मान लेते हैं कि पचास हज़ार रुपये हम इन्वेस्ट करते हैं कंपनियों में और पैंतीस परसेंट का कंपाउंडिंग ये दे। हालांकि ये जो है कंपाउंडिंग इसका जो है बहुत ज़्यादा है और हम जो सिर्फ ले रहे हैं पैंतीस परसेंट की कंपाउंडिंग ले रहे हैं, तो हमारा जो पैसा है दस साल बाद देखते हैं कि कितना बना सकती है ये दोनों कंपनियाँ। तो हमारा जो पैसा बनेगा दस सालों के बाद जो है दस लाख रुपए बना देगी ये कंपनियाँ, अगर आप इनमें इन्वेस्टेड रहते हो और पचास पचास लाख पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर देते हो तो। अब देख लेते हैं कि बीस साल तक अगर हम होल्ड करें इन्हीं स्टॉक को पचास हज़ार के अमाउंट को, तो हमारा कितना पैसा बन सकता है। तो सिर्फ और सिर्फ पैंतीस परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ जो है बीस सालों के बाद दो करोड़ रुपए जो है आपके हाथों में होंगे अगर आप इन्वेस्ट कर देते हो पचास हज़ार रुपये इन दोनों कंपनियों में तो। और जो मैंने कंपाउंडिंग लिया सिर्फ पैंतीस परसेंट का कंपाउंडिंग लिया, मुझे लगता है ये दोनों कंपनियाँ पैंतीस परसेंट से कहीं ज़्यादा का कंपाउंडिंग सी ए जी आर दे सकती है। तो आप इन दोनों कंपनियों के साथ जो है इन्वेस्टेड रहिए, आपके पास पहले से ही है तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा मौका जो है बार बार नहीं मिलता। तो आप अगर आपके पास जो है पैसे हैं बाई करने के लिए जो है अमाउंट है आपके पास, तो आप इनको जो है और एवरेज करने की कोशिश कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में जो है इनके एक दो स्टॉक और भी ऐड कर सकते हैं। और लॉन्ग टर्म में जैसा कि मैंने बताया बहुत ज़्यादा पैसा ये दोनों कंपनियां बना करके देगी। एक तो इसमें जो देखिए लार्सन टर्बो के साथ जो है माइंड ट्री जो है ऐड हो, हो चुकी है, तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये कंपनी ज़बरदस्त जो है रिटर्न बना करके दे सकती है और लार्ज कैप कंपनी बन सकती है। ठीक है, इसी के साथ जो बजाज फाइनेंस की बात करें तो 40 से ज़्यादा की कंपाउंडिंग जो है ये कंपनी दे रही है बजाज फाइनेंस। तो आप समझ सकते हैं इससे कि कितने हाई रिटर्न जो है ये लॉन्ग टर्म में बना करके दे सकती है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा लार्सन टर्बो इन्फोटेक और बजाज फाइनेंस के ऊपर बताइएगा ज़रूर, और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यदि आप दोस्त नए हो और हर रोज़ जो है वीडियो जो है हमारी पाना चाहते हो, ऐसी वीडियो देखना चाहते हो, हमारा जो है चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ जो है बेल आइकन जो है प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जो वीडियो है आपके नोटिफिकेशन में आ जाए। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.